असलाम वालेकुम अब्रीवान दिस अलीव फ्रॉम मास्टेक दोस्तों वीवो एसफन आने के बाद काफी कंपिटिशन हो चुका है और बहुत सारे दोस ऐसा है जो मुझसे पूछते हैं यार हीलियो पी 65 की क्या परफॉर्मेंस है लेकिन इसी रेंज में एक किंग चल रहा है फिलहाल मेरे इसाब से स्नैब्रेगन 710 के साथ रियल मी 3 प्रो आज किस वीडियो में इन दोनों ही फॉन्स की परफॉर्मेंस का टेस्स करते हैं कौन सा फून ज्यादा अप्टिमाइज है कौन सा फून एप्लिकेशन को ज्यादा लोड कर लेता है और यहां में डिफरेंस को भी आप्टिमाइज करते हैं और यहां यह भी पता लग जाएगा कि वीवो एस वन मैक्सिमम कितने ग्राफिक्स पर पबजी को खेल लेता है जहां दोस्तों इस वीडियो को एंट तक देखेगा लाइक और शेयर कीजेगा और अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार आप लेट्स जिएपी एकसो अठाइस जिपी कुछ चालेस हजार की इनवाइस रेट में मलता है बाकि डिसकाउंट भी आपको मार्केट में मल जाता है चार जीपी चॉंसट जीपी कुछ चॉंतिस हजार की प्राइस रखी गई है और यहां है नहा आया वाफो फॉन वीव यहां दोस्तों यहां हमें मिल जाती है कुछ पचास हजार की इनवाइस रेट डिसकाउंट भी मार्केट मिलता है एक ही वीरियंट को लांच किया गया है छे जीपी एकसो अठाइस जीपी और अगर यहां बात कर लें हम इन दोनों ही फॉन्स के फिंगपिंट सेंसर की तो यहां Realme 3 PRO में रिएर साइट पर रखा गया है और आपको वी व में रियर साइट पर नहीं मिलता है वीओ में मिलता सूपर ऐमोडर डिस्प्लै और इन दिस्पले फिंगपिंट Connects को यहां ब्राइन की निजबत आप देखते हैं कि मैननवल वाला तेज है touched है यहां पर फिं यहां आपको फर्क नजर आ रहा होगा लिटरली थोड़ा सा ही टाइम लेता है और दुबारा कर लेते हैं यहां कुछ इस तरह की स्पीड है और in डिश्पले में सबस्क्राइब करके लेते हैं फिया किस की सबस्क्राइब को अब तो यहां ही खुशिप को देखते हैं तो now रीबूटिंग में कौन सा फोन जो है वो कम्प्लीट करता है रीबूट टेस्ट को पहले रीबूट को तो यहां दोनों ही फोन खोन आपको ज्यादा डिफरंस नहीं मिला है यहां अगर इंटर्न में मिलता है। व्ह दो आपने प्रक्राइब एपना है FUN TOUCH OPERATING SYSTEM 9 मिल जाता है यहां आपको FUN TOUCH OPERATING SYSTEM मिलता है Android pie मिलता है Realme 3 Pro में आपको मिलता है version 6.0 Android pie में आपको मिल रहा है डोनों ही FONS को unbox करते हैं 2019 से तक्रीबन सारह इपन आ एस आपको 6 GB 118GB दोनों ही FONS में ज्यादा डिफरंस नहीं होगा यहां पर प्रोसेसिंग के हिसाब से लेकिन अगर बात की जाए यहां पर दोनों ही फॉन्स के प्रोसेसर की तो यहां बड़ा टफ टाइम होगा आपको वीवो के फॉन में मिल जाता है हीलियो पी 65 जो के नई चीप है जो स्कूर करता है एक लाग 47,304 का और अगर यहां बेंच्मार्क स्कूर का चेक कर लिए जाएं Realme 3 Pro के तो यहां मिल जाता है हमें Snapdragon 710 जो कि स्कोर करता है 1,52,326 का और यह अब तक का इस रेंज का सबसे बेस्कोर होगा Snapdragon 710 के हिसाब से और यहां अब देखते हैं कि दोनों ही फॉन्स कितना बहतर प्रफॉर्म करते हैं और अगर GPU की बात कर लिजाए तो आपको Adreno 616 का GPU मिलता है Snapdragon 710 के साथ और यहां आपको मिल जाता है Mali G52 MC2 वाला GPU थोड़ा से अंडर क्लॉक किया गया है यहां पर Vivo S1 में ज्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं यहां सबसे पहले हम टैप को क्लोज करेंगे रीसेंट टैप दोनों में ऑपन नहीं है Wi-Fi की अगर बात कर लिजाए स्टॉंग फाइबर अली दोनों ही फोन सेम Wi-Fi से कनेक्टेड हैं सबसे पहले हम यहां पर रन करते हैं अपनी डाइलर की जो किस्टम डाइलर आता है तो डाइलर में चेक करते हैं कि कौन सा फून डाइलर को करता है पहले लोड यहां Realme 3 Pro थोड़ा सा आगे रहा मैसेजिंग की बात कर लिजाए तो यहां भी आपको नैनो सेकिंड का डिफरेंस मिलेगा मुझे ऐसा लगा कि Realme 3 Pro आगे रहा अगर हम यहां बात कर लें गैलरी की तो गैलरी को अपन करके देखते हैं तो यहां हमारा Vivo S1 गैलरी की एप में आगे रहा कैमरा एप की बात कर लिजाए तो यहां आपको Realme 3 Pro आगे नजर आया है तो यहां भी आपको Realme 3 Pro आगे नजर आया है Helio P65 काफी तफ टाइम दे रहा है यहां पर Snapdragon 710 को लेकिन अब हम अप्लिकेशन का लोड दाल के देखते हैं कि यहां पर अप्लिकेशन को कैसे आप्टिमाइज करते हैं दोनों ही फोन्स तो सबसे पहले हम यहां पर जैसा कि आप सब जानते है Zapya को करेंगे रन तो यहां Realme 3 Pro Zapya को लोड करता है पहले और बात में करता है Vivo का S1 और अगर बात करें अगली आप की तो Share It को करेंगे रन और देखते हैं कि Share It कौन सा फोन करता है पहले यहां पर लोड तो यहां पहले Vivo S1 लोड करता है Share It में और लेट होता है Realme 3 Pro तो यहां एक एप data sharing की Real Me 3 Pro में पहले अक्टिव होई और साथ ही अगर Vivo S1 की बात करें तो Share It को पहले on करता है हम अगली आप की बात कर लेते हैं तो यहां कुछ gaming की आप को करते हैं चेक कौन सा फोन करता है पहले लोड तो यहां सब्वे सफर पर करते हैं क्लिक और देखते हैं कि यहां हमें क्या म पेस वाला तो यहां भी सब्वे सर्फर जो है वह पहले अप्रिमाइज करता है पहले लोड करता है हमारा Vivo S1 रियल मी 3 Pro थोड़ा सा पीछे रहा मैं ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ा देता हूं आटो पर खत्म कर देता हूं ताकि बाद में हमें प्रॉब्लम नाओ और अगर बात की जाए अगली आप की तो टेमपल रन टू को रन करते हैं और देखते हैं कौन सा फून करता है पहले लोड यहां गेम असिसन्स जो है वह वीवो का बहुत ही बहतर काम करता वा नगर आ रहा है और दोनों ही फॉन्स के गेम को हम चला के छोड़ देते हैं चाकि ह हम बाद में रेम मेनेजमेंट को भी चेक कर सकें और अगर बात की जाए कुछ अगली आप की तो पिन आउट को करते हैं क्लिक यहां वीवो एस वन कि स्मैश इट वीवो एस वन अगर बात की जाए सोचल मीडिया एप की तो फेस्बूक पर हम सबसे पहले क्लिक करेंगे और देखते हैं कि फेस्बूक को कौन सा फून करता है अप्टिमाइस पहले तो यहां रियल मी 3 प्रो थोड़ा सा आगे रहा बात की जाए यहां पर वाइबर की रियल मी 3 प्रो इंस्ट्राइगरम यहां पर आपको थोड़ा सा डिफर्छ सा नज़र आए गयाए रियल मी 3 प्रो थोड़ा सा खीक है अगर बात की जाए यहां पर स्नैप चैट की तो यहां आपको डिफर्छ नहीं मिलेगा दोना ही फ्षिंश एक साथ में करते हैं कोई भी वीडियो को चला के छोड़ देते हैं ताकि हम रेम मेनेजमेंट में भी चेक कर सकें तो यहां नॉर्मल सी कोई भी वीडियो को चला के छोड़ देते हैं यहां यूट्यूब में रियल मी 3 प्रो आगे रहा से पूर आमिलेट की वज़ा से आपको यहां वियूइंग एंगल और कलर स्थोड़े से वाइबरेंट मिलेंगे ब्लैक्स आपको यहां पर ज्यादा क्लियर मिलेगा वीवो एस वन में वहालो किसी और कंपरेजन में क्या है आप की जैसा कि जानते हैं आपकों में या फ़ीवो एसक वीवो एस one में मिलती है आपको इक अपशन दी गई है और रहा आपको एक उपशन दी गई है और साथ ही कि अगर बात कर ली जाए दोनों ही फॉंस के तो ग्राफिक सेटिंग्स में आपको यहां पर हाई के साथ एच्डी बैलेंस के साथ आप अल्ट्रा पर भी खेल सकते हैं रियल्मी 3 प्रो में आपको अल्ट्रा वाला उप्शन मिल जाता है और हाई के साथ अगर आप खेलना चा बेटर मिलती है वारहल यहां आप्टिमाजेशन का टेस्ट है कौन सा फोन बहतर काम कर रहा है टेस्ट आपके सामने है आपको बहतर अंदाजा हो जाएगा के वीवो एस वन में आपको कितना यहां पर आप्टिमाइज मिला वीवो एस वन मुझे कुछ ज्यादा डिफरस न मिला लेकिन अगर यहां रैम मेंजमेंट की बात की जाए तो आपको रैम मेमरी में तकरीवां सारी एप ही मिल रही है हम यहां कुछ एप्स को हमने चलते वे छोड़ा था हम उसको चेक कर लेते हैं लेकिन वीवो का गेंट्यूब जो है वह 20 मिनिट के बाद पबगी को आप अप्लिकेशन को लूड़ कर रहा है यह भी आपको डिफरेंस मिलेगा और अगर एक और एक और एप की बात कर लीजाए यहां एक और एप को चेक कर लेते हैं हमने यूट्यूब को भी चलता वह चोड़ा था तो यूट्यूब वहीं से आपको मिल रहा है और यहां भी आप यहां पर काफी ज्यादा बहतर की गई है वीवो की तरफ से इस प्रोसेसर को लेकर जैसा कि आपने देखा रियल मी 3 प्रो स्टिल परफॉर्मेंस बहतर दे रहा है लेकिन अगर यहां वीवो स्टिल यहां पर काम किया इवन आपको यहां पर जो गेम असीससेंस वाला आपशन है इसको भी अप्रीट किया गया है बाकि डेडिकेड़िडू में पपजी का भी टेस्स करेंगे कि लांग लाइव लांग टर्म में यहां अगर कोई लंबी वी गेम खेलनी है PUBG की तो दोनों में से कौन सा फोन बेटर नजर आता है यह परफॉरमस में काफी ज्यादा अप्टिमाइज नजर आया मुझे रियल मी 3 प्रो लेकिन अगर गेम आप्टिमाज़ेशन की बात की जाए तो वी वो एस वन भी कम नहीं रहा वाकि रैम मैनेजमेंट भी दोनों ही फॉन्स की तकरीवन से मिली अब जो रियल मी 3 प्रो है वह आपको 40,000 के राउंड आउंड आउंड मिलता है च्छीप और अगर आप रियल मी 3 प्रो य्यूज़ कर रहे है क्या आप सेटेस्वाइड है आज वाले स्पीटस से परफोरमेस्ज़ से और काफिए स्क्टेस्टस के में शेयर किज़ेगा और आप करना चारे हैं वी वो सब्स्क्राइब के किसी और फोन के साथ कम पर तो यह भी केमे वो S1 का चाहिए के नहीं चाहिए तो आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो अगले कंपारिजन या अगले रिव्यू तक मुझे दें इजाज़त मैं हूँ अलियाबास मासेक से पाकिसान पाइंदाबाद अलाहाफिज